को आइफोन लिए ने दोस्तों कि आइफोन तेरा रहा हो सब कुछ faso नहीं लग रहा है दोस्तों लग तेरियसली बोलू तो कि जब इस अब मैंने छोटा लिया प्रोमैक्स नहीं लिया जान बुछ के मैं सोच रहा था कि प्रूमैक्स अभी आपने के पास यह है यह already है इसका कुछ विशह नहीं यह मैं बेचने नहीं वाला हूं खट पीस है नया का नया है क्योंकि अब भी भी लिए छे मैंने भी नहीं होए होंगे तो विशह ऐसा है कि उसमें और इसमें डिफ्रेंस यह लग रहा है मतलब इन दोनों में डिफ्रेंस यह लग रहा है कि पता नहीं क्यों यह बेटर लग रहा है मतलब तेरा प्रो मैक्स बेटर लग रहा है बस यह बेटर एक ही चीज़ में कैमेरा वह भी रॉव उसका रॉव म हुए, लेकिन कैमेरा है बडिया लो लाइट में वो तो इसमें भी आजाते हैं पूर्टरेट मोड नेक्स लेवल आ जाता है यह यहां पर पार्टरेट मोड का यहां सिनेमेटिक मोड 1080p 60fps इसमें तो आई रहा है कि जो कि मैं एडिटिंग में 24 fps करी सकता हूँ कि मैंने क्या लिया है इसमें नया क्या है यह उपर का यह गोल यह उपर का यह ठिपका वह और उपर की जगह का यह को छोड़िया वहापर क्या है क्या करता है लोग कौन काम करते हो आपर आइच्छा गावद रहा है मुझे कुछ अलग नहीं लग रहा है अगर मैं 13 pro लेता ना तो भी मेरे को सेम फिल आ जाती यह लिया तो है मैंने पर उतना साटिस्फेक्शन नहीं है क्योंकि कुछ अलग लिया है इसा फिली नहीं आ रहा है मतलब ठीक है बायोनिक चीप दी गई है एक नैनो मिटर से कम हो गई है स्पीड जादा बढ़ गी है प्रोसेजिंग फावर सिक्स्टी परसेंट का जादा लाइट कैप्चर होगी अपर्चर बढ़ा दिया गया है यह सब चीज ठीक है लेकिन लेकिन यह चीज क्या इतनी जादा है कि तुम्हें डारेक अब्रेट होना चाहिए अब्वेसली नहीं है मतलब अगर यह यह सो परसेंट है ठीक है यह सो परसेंट है तो यह 110 परसेंट है यह 10 परसेंट के लिए हम अपने 15-20,000 क्यू एक्स्ट्रा दे रहे हैं और इसका जो टॉप वरियंट है जो वन लाप तक जा रहा है तो सब्सक्राप बहुत बुरा लग रहा है यह फोन लेगे पता नहीं क्यों मैं इसको वापस करूँगा शायद मुझे अबरदिक मुझे बहूत दिमांडे फोन की तो मैं उसको डिमांडेड यह फोन वापस कर दूंगा और मैं वापस इसमें शिफ्ट हो जोगा इसा मुझे दिल लग रहा है मुझे लग रहा है मुझे फील आ रहा है पता नहीं क्यों स्मॉल साइज में इतले अच्छा लग रहा है बट मतलब आप अपल ने क्या चार्जिंग लगाने के बाद 10-15 बिनिट में फोन फोन से हंट्रेड हो रहे है वहां पर हमारे अपल जी लाइटनिंग पोर्ट पे अटके हुए और वह मैक्स टू मैक्स अठरावेट चार्जिंग दे रहे है उससे ज्यादा आउकाद नहीं है और वह भी चार्जिंग को लगाओ देड़ गंटा वेट करो तो सो परसेंट होगा नहीं तो तुम गए तेल लागाने आदे गंटे में पचास परसेंट हो पाता है वह भी पावरफूल चार्जर जाहिए ना लाइटनिंग पोर्ट बदल रहे ना बैटरी कापैसिटी बढ़ा रहे हैं ना यह आइध टेन ठीका है यह नहीं बदल रहेन लोड हो गएं दोस्तों एपल के पीछे लोग पगला गए क्यों कि लोगों को लोगों के जिल में भर्म है कि यह एक बहुत ही बैटर उप्षन है स्एक्टी है बहुत ही अच्छे आरो बद्हें सिक्युरिटिया लेकिन अगर तुम ऐसी गलतिया करोगे न एपल तो फिर यार एक दिन आएगा जब तुम लोगों का काम 25 हो सकता है दोस्तो नोकिया भी नहीं बची थी ट्रेंड के साथ चली नहीं थी इसलिए आप ट्रेंड के साथ चलतो रहे हो देखो आज भी एपल के विडियो कॉलिटी के ना तो भाई तुम लोग सचो के हाँ चलो लेकिन अगर मोबाइल में कोई चीज है तो हो एपल का डिवाइस है आप एपल के 12 में भी फोटो निकाल होगे ना तो भी इतनी अच्छी कॉलिटी देता है ना वो की नेक्स लेवल है लेकिन थोड़ा दमाने के साथ चलना चा क्या किया है उन्होंने मतलब यह लोग है ना चेंजिस लाते है तो तो तीन-तीन साल बात चेंज लाते हैं तीन-तीन साल बात बहुत बहुत दिल से मानना चाहूंगा आइफोन 13 Pro Max को रीजन बताता हूं मुझे इस फोन ने बहुत से ऐसी चीज़े दिये जो की प्यार करती ह सबसे पहली और सबसे इंपोर्टन चीज़े जो 100% अगर मैं किसी फोन से एक्सपेक्ट करता हूं कोई चीज और उसमें से 60% जो चीज़े वो मेरे लिए बैटरी बैकप है आज भी यह बैटरी बैकप मैंने इसको फुल चार्ट किया इसको फुल चार्ट किया मैं फुल टे नब्बे परसेंट पर दस परसेंट गटा से जब इसके ऑकाथ पचास से ज्यादा की नीचे आगी तो इसका तो कोई तोड़ी नहीं है और मैं यह नहीं बेचूंगा क्यूंकि यह एक्चुली बेस्ट फोन है मेरे लिए इसकी बैटरी बैकप अच्छी है इसका कैमेरा चा प्रेंट कैमेरा इसमें दिया गया आटो फोकस दिया हुगा है इतनी भी अच्छी नहीं है कि तुम लोग ऐसा बहुत सबर्दस चेंज एकदम खतरना चेंज हो गया है अब ही मैं कर सकता हूं चीज में यह है यह है लोग है के दिवाने हो गया है मतलब चलो आप पल आगया सकता हो बहुत ही कम प्राइज में दिया है तो मैंने ले लिया लेकिन लेने के बाद मैं observe कर रहा हूं दोनों फोन को बार बार कंपेर कर रहा हूं सभी चीजों में कुछ-कुछ चीजों में तो इसमें फोटो बेटर आये मतलब मैं अगर compare करू portrait mode इन दोनों का तो portrait mode में पत कि इसका आवाज भी से कम है इसका बहुत लौड है तियरा प्रोमेक्स का इसका कम है वहां पर यह फोन में लेके गया था मैं ऐसी यूज रहा था वहां पर वाइफाई की एक कांडी आती थी चला जाता था कट हो जाता था इंटरनेट सर्ज भी नहीं हो रहा था जहां पर यह एक दम मक्षन चलता है वहां पर भी यहां पर स्पीड टेस्ट करूं मैं एक कांडी पर तो यह मुझे वहां पर 80 Mbps स्पीड के लिए काफी हो जाता है इसमें उतना भी नहीं हो रहा था करता है और बच्ची के दिल में बटड़ा बाकी ओड़ा आयोए 16 बहुत बढ़ी है सेमी फील है कुछ आलग है नहीं क्या आलग तारीफ का रूबस कैमेरा की कर सकता हो 48 Mbps का जो कैमेरा है वह आउटस्टेंडिंग कैमेरा है एक्चुली उसमें अगर आप फोटो निकालोगे बहुत भेट मतलब लिटरली आप पोट्रेट मोड में जो फोटो निकालते हो न स्लाइट बलर आता है बहुत बढ़िया वालेटी दिखती है मैंने एक मिनिट मैंने गरूडा का फोटो निकाला था 48 Mbps में देखता हो है कि मेरे पास यह उड़ा दिया है और बैटरी वैकप तो या तबहाई मतलब डूस का में बैटरी वैकप का तो वैंडियो ही नहीं द में निकाला गया फोटो है बहुत ही नेक्स्ट लेवल फोटकालते है नेक्स्ट लेवल और एक फोटो दिखाता हूं यह देखो यह भी 48 Megapixel का फोटर इसमें पीछे बलर देखो नैचरल बिलर और मैं बहुत टेस्ट की आफोन को मतलब मैं कंटीनी दो दिन से टेस्टी कर रहा हूं उसको प्रॉपर लेवल पर टेड़ा प्रो मैक्स और 14 प्रो तेसा फरकी नहीं दिखा वैज पता नहीं है क्या करें क्या करें चलो यह अपना टेक टेक वीडियो नहीं अपना आपन स्ट् मैं उसको प्रो अपना आपना टेस्ट के वीडियो नहीं अपना टेक वे रहा हूं आपना टेक वीडियो नहीं प्रो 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 यह उसको जाए।